अस्सलाम वालेकुम। आज हम चैप्टर नंबर फोर स्टार्ट कर रहे हैं। चैप्टर नंबर फोर है मनी एंड inflation. बेसिकली इसमें हम मनी को डिस्कस करेंगे, डिफरेंट टाइप्स ऑफ मनी को डिस्कस करेंगे। फिर इसके बाद हम लोग inflation को डिस्कस करेंगे कि मनी का inflation के साथ क्या रिलेशनशिप है। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि मनी क्या है, मनी की एक जनरल डेफिनेशन क्या है। बेसिकली जो मनी की आम जनरल एक डेफिनेशन ली जाती है वो ये है कि everything is which is used for buying and selling, buying and selling and which is widely accepted, कि हर वो चीज़ जो बाइंग एंड सेलिंग के तौर पे इस्तेमाल होती हो और वो वाइडली एक्सेप्टेड हो तो उसको हम बोलते हैं कि वो मनी कहलाती है। ठीक है, अब ये एक प्रॉपर डेफिनेशन मनी की लिखी हुई है कि money is an object that is generally accepted as a payment for goods and services, यानी कि बाइंग एंड सेलिंग के लिए, आ, और उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम मनी की डेफिनेशन के अंदर लेते हैं। अब पुराने वक्तों के अंदर बार्टर सिस्टम चला करता था। बार्टर सिस्टम के अंदर ये मसला था कि आप यूनिट ऑफ अकाउंट नहीं मेजर कर सकते थे, स्टोर ऑफ वैल्यू नहीं कर सकते थे, ट्रांसफ़र ऑफ जो मनी था। अब एक उस दौर के अंदर आ, जो अगर किसी बंदे की वेल्थ है तो वो जो वीट है वो उसकी वेल्थ है, जो ज़मीनें हैं, जो उनके पास जानवर हुआ करते थे वो उनकी वेल्थ थी, तो उसको ट्रांसफ़र करना बड़ा मुश्किल काम था। तो इसलिए ज़रूरत पड़ी कि कोई ऐसी चीज़ इंट्रोड्यूस कराई जाए ताकि हम पैसे को जो है वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर सकें। तो इसलिए एक सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया गया, किसी एक ऐसी चीज़ की ज़रूरत पड़ी जो कि वाइडली एक्सेप्टेड हो और उसको तमाम जगह पे यूज़ किया जा सके। तो फिर वहाँ पर आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजर से पहले गोल्ड कॉइन्स का इस्तेमाल किया गया, कॉइन्स आई, फिर गोल्ड कॉइन्स थी, फिर आहिस्ता आहिस्ता आज जो पैसा हमारे पास है इस फॉर्म तक हम पहुँचे हैं। बार्टर सिस्टम ख़त्म हुआ और बार्टर सिस्टम से हम आज का जो मॉडर्न दौर है इस दौर तक हम पहुँचे। आ, फिर दूसरा है कि मेजर फंक्शंस ऑफ मनी के, मनी का मेजर फंक्शंस क्या होते हैं, मनी का बेसिकली काम क्या होता है। सबसे पहले ये है कि मीडियम ऑफ एक्सचेंज, कि हम पैसे को इस्तेमाल करते हैं चीज़ों के लेन देन, चीज़ों के तबादले के तौर पर। हम किसी बंदे को पैसे देते हैं और उससे हम वो चीज़ ले लेते हैं। तो सिंपल जो पैसे का सबसे मेन जो फंक्शन है वो ये है, we use it for buying and selling. हम इसको चीज़ों के ख़रीदने और बेचने के लिए इस्तेमाल करते हैं। दूसरा ये है कि स्टोर ऑफ वैल्यू, कि transfer purchasing power from the present to the future value, कि हम कोई भी चीज़ ख़रीद के उसको अपने पास रख सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर हम पड़ने पर उसको बेच के और वो दोबारा पैसे हम उससे ले सकते हैं। या आप इसको ये भी समझ सकते हैं कि हम पैसे अपने बैंक्स के अंदर स्टोर कर लेते हैं और फ्यूचर में जब हमें ज़रूरत पड़ती है तो हम बैंक से पैसे निकलवा लेते हैं, तो हम उस पैसों को स्टोर भी कर सकते हैं। तो ये सेकंड फंक्शन है मनी का कि ये स्टोर ऑफ वैल्यू है कि हम उन पैसों को स्टोर कर सकते हैं, बैंक में जमा कर लेते हैं, जब हमें पैसे चाहिए होते हैं तो हम वहाँ से निकाल लेते हैं। पुराने वक्त बार्टर सिस्टम के अंदर ये था कि जो आपका वीट है या जो आपके एनिमल्स हैं वो आपके पास जो डिफरेंट जो और चीज़ें यूज़ होती थी बार्टर सिस्टम के अंदर, तो उनको स्टोर करना एक बड़ा मसला का काम था। तो जो सेकंड फंक्शन ऑफ मनी ये था है कि स्टोर ऑफ वैल्यू, कि आप पैसे को स्टोर कर सकते हैं।
इसके बाद हमारे पास जो थर्ड आता है वो यूनिट ऑफ अकाउंट है। यूनिट ऑफ अकाउंट का मतलब ये है कि आप आ, पैसे से किसी भी चीज़ की वैल्यू लगा सकते हैं। आप मार्केट जाते हैं, आप किसी शख्स से कोई गाड़ी आपने ख़रीदनी है, मोबाइल ख़रीदना है, तो आप उसकी वैल्यू लगाते हैं कि मोबाइल इतने का सेल करना है या हमने इतने का ख़रीदना है, तो आप पैसे से किसी भी चीज़ की वैल्यू लगा सकते हैं। तो ये third major functions of money है। बेसिकली तीन मेजर फंक्शंस ऑफ मनी थे, मीडियम ऑफ एक्सचेंज है, स्टोर ऑफ वैल्यू है और यूनिट ऑफ अकाउंट है। ये तीन मेजर फंक्शंस ऑफ मनी है। इसके बाद आता है डिफरेंट टाइप्स ऑफ मनी। इसके अंदर सबसे पहले है फिएट मनी और second one is, is commodity money. Fiat money ऐसी करेंसी होती है जब गवर्नमेंट प्रिंटिंग ऑफ मनी करती है तो उसके बैकअप में गवर्नमेंट को कुछ गोल्ड रखना पड़ता है, कुछ रिजर्व रखने पड़ते हैं। तो अगर गवर्नमेंट ने प्रिंटिंग ऑफ मनी की है और उसने बैकअप में ना तो गोल्ड रखा ना किसी और किस्म का रिज़र्व रखा, बग़ैर किसी रिज़र्व को रखे हुए जब गवर्नमेंट प्रिंटिंग ऑफ मनी करती है तो उसको हम बोलते हैं कि ये फिएट मनी है। ठीक है, ये चीज़ क्लियर है सबको कि फिएट मनी क्या है। फिएट मनी ऐसी आ, पैसे को बोला जाता है जब गवर्नमेंट प्रिंटिंग ऑफ मनी करे और उसके बैकअप में जब गवर्नमेंट कुछ भी ना रखे, ठीक है, ना उसने गोल्ड रखा ना डॉलर की फॉर्म में रिज़र्व रखे, तो बग़ैर किसी बैकअप के जब गवर्नमेंट प्रिंटिंग ऑफ मनी करती है तो उसको हम बोलते हैं कि ये फिएट मनी है। Second one is commodity money. Commodity money ये होती है कि जिसकी कोई इंट्रिंसिक वैल्यू होती है, जिसकी अपनी फे एक, अब जैसे कागज़ है, कागज़ कागज़ की कोई अपनी एक वैल्यू नहीं है, कागज़ तो सिंपल एक जो पेपर करेंसी है उसकी कोई भी वैल्यू नहीं है, ठीक है, वो सिंपल एक पेपर है, वो जल के तो बात ख़त्म। लेकिन जो आपके पास कमोडिटी मनी होती है वो ये है कि गोल्ड है, सिल्वर है, कॉइन्स हैं, इस तरीके से उनकी अपनी भी एक वैल्यू होती है, ठीक है, तो ये कभी ज़ाया नहीं होते। तो इसलिए हर पैसा जिसकी अपनी एक ख़ास वैल्यू है उसको हम बोलते हैं कि वो कमोडिटी मनी है। इसके बाद नेक्स्ट आता है टाइप्स, कुछ और टाइप्स हैं जिसके अंदर सबसे पहले है टोकन मनी। टोकन मनी ये आता है कि ऐसी कॉइन्स जिनकी फेस वैल्यू और जो उसकी एक्चुअल वैल्यू है वो दोनों सेम नहीं होती, उन दोनों में डिफरेंस पाया जाता है। जैसे कि पाकिस्तान के अंदर जो एक रुपये, दो रुपये या पाँच रुपये के सिक्के हैं, अब उसके ऊपर जो एक रुपया लिखा हुआ है या दो रुपये लिखे हुए हैं, जो पाँच रुपया लिखा हुआ है, ये इसकी फेस वैल्यू है। इंट्रिंसिक वैल्यू या उसकी एक्चुअल वैल्यू क्या है कि वो है उसकी एक्चुअल वर्थ कितनी है, मतलब वो है तो उसके ऊपर एक रुपया लिखा हुआ है लेकिन जो उसकी एक्चुअल वर्थ है, जो एक्चुअल वो सिक्का है वो एटी सिक्स पैसे का है। तो अब उसकी एक्चुअल वैल्यू कम है लेकिन जो उसकी फेस वैल्यू है ज़्यादा है। तो अगर ऐसी कॉइन्स आपके कंट्री के अंदर चल रही हैं तो उसको हम बोलते हैं टोकन मनी। या दो रुपये का सिक्का है या पाँच रुपये का सिक्का है, उस सिक्के के ऊपर बनाने के ऊपर जो गवर्नमेंट की कास्ट है पाँच रुपये के सिक्के के ऊपर चार रुपये आ रही है, लेकिन अब एक्चुअल वो चार रुपये का है लेकिन उसके ऊपर लिखा हुआ है पाँच रुपये। तो अगर फेस वैल्यू जो उसके ऊपर नंबर लिखा हुआ है और जो उसकी एक्चुअल वैल्यू वो दोनों सेम ना हो तो ऐसी कॉइन्स को हम बोलते हैं, ऐसे पैसे को हम बोलते हैं कि टोकन मनी है। सेकंड है हमारे पास full body token money. Full body token money से मुराद ये है कि जो भी कोइंस हैं, जो कमोडिटी मनी है, उसकी फेस वैल्यू और जो एक्चुअल वैल्यू है वो दोनों बराबर हों। जैसे कि गोल्ड्स की कोइन के बारे में होता है कि गोल्ड्स की अगर कोइंस हैं तो जो उसके ऊपर कीमत लिखी होती है वो उसकी फेस वैल्यू है और जो गोल्ड के एक्चुअल वर्थ होती है वो भी उतनी होती है। तो अगर फेस वैल्यू और एक्चुअल वैल्यू दोनों बराबर हों तो उसको हम बोलते हैं कि ये आपके पास फुल बॉडीड टोकन मनी है। नेक्स्ट है नियर मनी। नियर मनी से मुराद ऐसी आ, आपके पास ऐसा पैसा होता है जिसको आप टाइम ज़रूरत पड़ने पर किसी भी वक्त आप उसको करेंसी के अंदर या पैसों के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, इसमें जो मोस्ट सूटेबल एग्जांपल्स हैं वो बैंक डिपॉजिट्स या आप चेक डिपॉजिट्स कह सकते हैं या ट्रेजरी बिल कह सकते हैं। ये तमाम चीज़ें जो हैं ये आपकी नियर मनी के अंदर आती हैं। इसके बाद नेक्स्ट है ई मनी। ई मनी से मुराद इलेक्ट्रॉनिक मनी है। आ, जैसे कि आपके पास आप कह सकते हैं कि जो बैंक का ट्रांजेक्शन हो रही होती हैं ये सारे के सारे जो आपके इलेक्ट्रॉनिक मनी के अंदर आता है। या जो एक और पैसे की जो मॉडर्न फॉर्म आई है क्रेडिट मनी, क्रेडिट कार्ड जो आपके पास चल रहे होते हैं, ठीक है, तो ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ मनी हैं आपके पास। इसके बाद नेक्स्ट है the money supply and monetary policy definition. Money supply से मुराद ये है कि मार्केट के अंदर जितने भी सर्कुलेशन ऑफ मनी चल रही है उसे हम बोलते हैं money supply. एक मार्केट के अंदर जो पाकिस्तान की पूरी economy है, अब पाकिस्तान की पूरे मुल्क के अंदर जितना भी पैसा सर्कुलेट हो रहा है, जो चल रहा है, जो गवर्नमेंट ने प्रिंट करके भेजा है, उसको हम बोलते हैं money supply. अब फिर नेक्स्ट है Monetary policy. अब बेसिकली हर कंट्री के अंदर दो किस्म की पॉलिसी चलाई जा रही होती है, एक होती है fiscal policy and second one is monetary policy. जो फिस्कल पॉलिसी होती है उसका जो कंट्रोल होता है वो गवर्नमेंट के पास होता है, जबकि जो Monetary policy होती है ये किसी भी कंट्री का जो सेंट्रल बैंक है वो कंट्रोल करता है। अब पाकिस्तान के केस में जो हमारा सेंट्रल बैंक है वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है। तो हमारी जो Monetary policy है और हमारी Monetary policy का जो कंट्रोल है वो सेंट्रल बैंक यानी कि हमारे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास है। तो वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान हर दो महीने बाद या तीन महीने बाद Monetary policy पब्लिश करता है। अब Monetary policy के अंदर है क्या चीज़? Monetary policy के अंदर स्टेट बैंक ये आ, ये बातें इशू करता है, ये बातें बताता है कि इस साल हम इंटरेस्ट रेट या इस महीने या अगले आने वाले चंद महीनों के अंदर हम इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहे हैं, inflation की रेशो ये होगी, प्रिंटिंग ऑफ मनी हम इतनी करेंगे, और वो सारी चीज़ें ये बताता है कि इस वक्त ओवरऑल हमारी जो ग्रोथ रही वो कितनी रही। तो ये Monetary policy के थ्रू हम inflation को कंट्रोल करते हैं, इंटरेस्ट रेट को कंट्रोल करते हैं और इन्वेस्टमेंट या ये, ये सारी चीज़ें। दूसरा कि आपने जो प्राइवेट बैंक्स हैं या जो पब्लिक बैंक हैं, प्राइवेट लोन्स हैं जो आप लोगों ने देने हैं वो कितने देने हैं, तो ये सारे का सारा Monetary policy के थ्रू कंट्रोल हो रहा होता है। ठीक है, तो Monetary policy के थ्रू हम बेसिकली क्या करते हैं, जो inflation है इसको हम कंट्रोल कर रहे होते हैं, उसके डिफरेंट टूल हैं, ओपन मार्केट ऑपरेशन है, इंटरेस्ट रेट है। ओपन मार्केट ऑपरेशन में आप ये कहते हैं कि buying and selling of the government securities, के हम गवर्नमेंट जो सिक्योरिटीज़ होती हैं उनको बाय करते हैं या सेल करते हैं डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन कि आपके कंट्री के अंदर आ, क्या सिचुएशन चल रही है, inflation को कंट्रोल करना है या आपने money supply को बढ़ाना है या money supply को कम करना है। इन सारी चीज़ों को देखते हुए गवर्नमेंट MonetaryPolicy को स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो होता है वो MonetaryPolicy फिर उस हिसाब से सेट करता है। तो बेसिकली MonetaryPolicy का काम क्या है कि वो money supply को कंट्रोल करना, inflation को कंट्रोल करना, इंटरेस्ट रेट को कंट्रोल करना, इंटरेस्ट रेट बढ़ाना है, कम कम आ, कब कम करना है, ये सारी की सारी चीज़ें स्टेट बैंक MonetaryPolicy के अंदर शो कर रहा होता है। ये सारे का सारा, और कोई भी बंदा आम पर्सन जो है वो money supply को नहीं छेड़ता, इसलिए जो money supply है वो स्टेट बैंक के अख्तियार में है। तो इसलिए money supply जो हमेशा होती है वो आपके पास फिक्स्ड होती है, कांस्टेंट होती है, क्योंकि सिर्फ उसको सेंट्रल बैंक ही चेंज कर सकता है, आम पर्सन चेंज नहीं कर सकता। आ, इसके बाद नेक्स्ट है ये वही monetary policy conducted by country central bank, जो पाकिस्तान के केस में हमारा सेंट्रल बैंक है वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है। आ, फिर नेक्स्ट है <clears throat> कि डिफरेंट टाइप्स की मनी होती है, एक एम नॉट है, एम वन है और एम टू है। एम नॉट के अंदर सिंपल करेंसी आती है, एम वन के अंदर एम नॉट यानी कि करेंसी प्लस डिमांड डिपॉजिट या ट्रैवलर्स चेक आ जाते हैं, डिमांड डिपॉजिट्स जो हमारे बैंक्स में अकाउंट बने होते हैं वो। और एम टू के अंदर क्या है, M one plus small time deposit, saving deposits और ये सारी चीज़ें। ये जस्ट एम आपसे कोई पूछ सकता है कि एम नॉट क्या है, एम वन क्या है या एम टू क्या है, तो ये उसकी जस्ट एक डेफिनेशन सी लिखी हुई है। अब इसके बाद नेक्स्ट जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है the quantitytheoryofmoney. Quantitytheoryofmoney basically ये है क्या चीज़, quantitytheoryofmoney हमें ये बताती है कि आपके कंट्री के अंदर आप जितनी money supply करेंगे आपके कंट्री के अंदर inflation भी उतनी ज़्यादा पड़ेगी। बेसिकली ये शो करता है, quantitytheoryofmoney ये शो करती है कि there exist a positive relationship between money supply and prices, कि जब आपके कंट्री में money supply बढ़ेगी तो प्राइसेस बढ़ेगी, जब money supply कम हो जाएगी तो प्राइसेस भी कम हो जाएगी। तो बेसिकली ये quantitytheoryofmoney आपको ये बता रही है कि money supply में और जो प्राइसेस हैं या inflation है इसमें positive relationship, direct relationship exist करता है कि अगर आप money supply बढ़ाएंगे तो inflation बढ़ जाएगी, अगर money supply कम कर देंगे तो inflation भी कम हो जाएगी। A simple theory linking the inflation rate to the growth rate of the money supply, ये वही बात है जो मैंने अभी आप लोगों के साथ एक्सप्लेन की कि अगर मनी की ग्रोथ रेट बढ़ेगी, money supply की ग्रोथ रेट बढ़ेगी तो inflation रेट भी बढ़ जाएगा। अब ये बेसिकली मेन एक इक्वेशन है quantitytheoryofmoney की, M V is equals to P Y. M से मुराद money supply है, वी से मुराद वेलासिटी है, पी से मुराद प्राइसेस है और वाई से मुराद आउटपुट है। अब वी ये यहाँ पर जिन्होंने लिखा है कि being with the concept of velocity, basically velocity क्या है? वेलासिटी ये होती है कि turnover rate of the money. Velocity क्या है? Turnover rate of the money, कि एक रुपया एक दिन के अंदर कितने हाथों में सर्कुलेट होता है, कितने हाथों में रोटेट होता है, ठीक है, इसको बोलते हैं वेलासिटी ऑफ द मनी, कि एक रुपया जो है वो एक रुपया एक दिन में कितने हाथों में रोटेट हुआ, इसको बोलते हैं वेलासिटी ऑफ द मनी, ठीक है। तो ये वेलासिटी वो नहीं जो आप लोगों ने फिजिक्स में पढ़ी थी ये वेलोसिटी यहाँ पर जो Economics के अंदर ये वेलोसिटी है, इस वेलोसिटी का क्या मतलब है? Turn over rate of the money, के आपके कंट्री के अंदर एक रुपया जो है वो एक दिन में कितने हाथों के अंदर रोटेट हो रहा है, इसको हम बोलते हैं velocity of the, velocity of the money या ट्रांजैक्शन ऑफ द मनी, कि कितने स्पीड से पैसे की ट्रांजैक्शन हो रही है। जब हम पैसे की ट्रांजैक्शन को कंट्रोल चेक कर रहे होते हैं, उसको मेजर कर रहे हैं, तो आप ये समझ लें कि पैसे की ट्रांजैक्शन की स्पीड को मेजर करने के लिए जो एक चीज़ यूज़ होती है वो उसको हम बोलते हैं वेलोसिटी। और वो वेलोसिटी हमें बताती है कि आपके जो money supply है, जो पैसे की ट्रांजैक्शन है, वो वेलोसिटी के थ्रू आप मेजर कर रहे होते हैं। ठीक हो गया। आ, अब इसके बाद नेक्स्ट है, ये वेलोसिटी की डेफिनेशन लिखी हुई है कि basic concept the rate at which money circulate, कि किस रेट के ऊपर आपके कंट्री के अंदर जो मनी है वो सर्कुलेट कर रही होती है। The number of time the average dollar bill changes hand in a given time period. ठीक है, यहाँ पर चूँकि फॉरेन ऑथर ने बुक लिखी हुई है तो उन्होंने डॉलर की एग्जांपल ली कि एक दिन के अंदर एक डॉलर कितने हाथों में रोटेट होता है, कितनी दफ़ा वो सर्कुलेट होता है, इसको हम बोलते हैं वेलोसिटी ऑफ द मनी। यहाँ पर आप ये सिंपल एक एग्जांपल देखें कि कह रहे हैं कि 2007 के अंदर 500 बिलियन डॉलर की ट्रांजैक्शन हुई, जबकि जो टोटल money supply थी वो 100 बिलियन डॉलर थी। ठीक है, 100 बिलियन डॉलर है तो ट्रांजैक्शन कैसी होगी 500 बिलियन की? अब ये कैसे हुआ कि जो सौ रुपया मेरे पास था मैंने शॉपकीपर को दिया, वो शॉपकीपर ने सौ रुपया, वो एक ट्रांजैक्शन होगी सौ रुपये की, शॉपकीपर ने वो सौ रुपया आगे होलसेल डीलर को दिया, वो सौ रुपये की एक और ट्रांजैक्शन होगी, दो सौ हो गए। उस होलसेल डीलर ने आगे जहाँ से वो माल परचेज करते हैं उसने उसको दिया, फिर वो एक ट्रांजैक्शन काउंट होगी तो तीन सौ रुपया, तो बेसिकली था सौ रुपया, लेकिन उससे ट्रांजैक्शन मल्टीपल टाइम होती चली जा रही है। तो जितनी मल्टीपल टाइम ट्रांजैक्शन होती जा रही है इतनी ही आपकी वेलोसिटी बढ़ती चली जा रही है। तो यहाँ से अगर आप देखें कि तो उन्होंने वेलोसिटी कैसे कैलकुलेट की, ये आपके पास टोटल money supply कितनी है हंड्रेड बिलियन डॉलर, और टोटल ट्रांजैक्शन कितनी हुई है फाइव फाइव हंड्रेड बिलियन डॉलर की। तो अगर आप टोटल ट्रांजैक्शन को डिवाइड कर दें money supply से तो आपके पास वेलोसिटी आ जाती है। फाइव हंड्रेड बिलियन डॉलर की ट्रांजैक्शन थी, हंड्रेड डॉलर की, हंड्रेड बिलियन डॉलर की आपके पास money supply थी, तो फाइव हंड्रेड डिवाइडेड बाय हंड्रेड आपके पास कितना आ जाता है, फाइव ही आपके पास वेलोसिटी निकल आई। कि आप टोटल नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस को डिवाइड कर दें टोटल money supply के साथ तो आपके पास वेलोसिटी आ जाएगी कि कितनी तेज़ी से आपके कंट्री के अंदर पैसा सर्कुलेट हो रहा होता है, पैसे की ट्रांजैक्शन हो रही होती है। यहाँ पर ये इन्होंने वो सिंपल फार्मूला लिखा, V is equals to T over M। T से मुराद ट्रांजैक्शन ऑफ मनी और M से मुराद है money supply की कितनी ट्रांजैक्शन हुई डिवाइडेड बाय money supply, तो आपके पास आ जाएगा V यानी कि वेलोसिटी। ये फिर इन्हीं नीचे चीज़ों को एक्सप्लेन किया गया है।
अच्छा, अब इसके बाद ये वो जो मेन शुरू के अंदर हम लोगों ने इक्वेशन डिस्कस की थी M V is equals to P Y, तो इन्होंने सिंपल क्या किया कि वी को एक साइड पे रखा और ये एम जो वी के साथ इधर था इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा था तो इधर आकर डिवाइड हो गया। यहाँ पर सिंपल उन्होंने इस चीज़ को बताया, वी से आपको पता है हम पढ़ चुके हैं वेलोसिटी है, पी आपके पास प्राइस प्राइस ऑफ आउटपुट है, या आप इसको जीडीपी डिफ्लेटर बोलेंगे। inflation आपको पता है कि हम जब नॉमिनल जीडीपी और रियल जीडीपी को हम वहाँ पे डिस्कस कर रहे थे तो वहाँ पर जीडीपी डिफ्लेटर हम लोगों ने पढ़ा था। और ये वाई है क्वांटिटी ऑफ आउटपुट, ये जो वाई है यहाँ पर क्वांटिटी ऑफ आउटपुट को शो कर रहा है, या रियल जीडीपी, जीडीपी आपको पता है वो हमारी जी आउटपुट यानी कि हमारी इनकम को शो कर रही होती है। और इसी तरीके से अगर आप इस पी और वाई को मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये अगर आप प्राइसेस के साथ मल्टीप्लाई कर दें तो ये आपके पास नॉमिनल जीडीपी में कन्वर्ट हो जाएगा रियल जीडीपी से। अच्छा, अब फिर ये आ, वही चीज़ जैसे कि क्वांटिटी ऑफ इक्वेशन हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं जब हमारा चैप्टर स्टार्ट हुआ था, ये वाला M V equals to P Y के money supply, ये money supply, ये वेलोसिटी, ये प्राइसेस, ये जीडीपी डिफ्लेटर और ये आपके पास क्या चीज़ें हैं, ये आउटपुट है। अब हमने money supply की बात की, अब हम बात करते हैं मनी डिमांड की। अब money supply में हमने पढ़ा कि money supply जो है वो फिक्स्ड होगी, वो कांस्टेंट रहेगी। वो क्यों फिक्स्ड रहेगी, वो क्यों कांस्टेंट रहेगी? क्योंकि उसको स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान कंट्रोल कर रहा होता है, इसलिए जो money supply होती है for the time being, for the time period, वो हमेशा आपके पास जो होती है वो कांस्टेंट रहती है। अब यहाँ पर ये एम ओवर पी यानी कि रियल मनी बैलेंसेस या रियल मनी डिमांड हम इसको बोलते हैं, जो ये आपके पास है, आ, ये फंक्शन होता है हमेशा रियल जो आपके पास मनी डिमांड होती है वो फंक्शन होती है इनकम का, कि आपके पास जितनी इनकम ज़्यादा होती है आपकी जो मनी डिमांड है वो भी उतनी ही ज़्यादा होती चली जाती है। ठीक है, मनी डिमांड जितनी बढ़ेगी, सॉरी जब जितनी आपकी इनकम बढ़ेगी उतनी ही आपकी इनकम बढ़ती चली जाएगी। और यहाँ पर ये जो के है, ये के आपको ये शो कर रहा है कि आप अपनी इनकम के बढ़ने के साथ अपनी इनकम में से कितना पोर्शन आप अपने हाथों में बाय हैंड आप अपने पास जेबों के अंदर आप को रखना चाहते हैं, क्योंकि हमारी जितनी भी इनकम होती है वो उसका कुछ पोर्शन हम अपनी डेली बाइंग एंड सेलिंग के लिए रख लेते हैं, बाकी हम पैसा बैंक के अंदर डिपॉजिट करवा देते हैं। तो यहाँ पर ये जो के है वो उस रेशो को बता रहा है कि आप अपनी टोटल इनकम में से कितना ऐसा पोर्शन है जो आप अपने पास जेबों के अंदर रख रहे हैं जिसको आप ट्रांजैक्शन के अंदर इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। ये वही money demand is equals to K Y, यानी कि जो मनी डिमांड है वो फंक्शन है इनकम का, यहाँ पर वाई इनकम को शो कर रहा है। Quantity equation M V equals to P Y जो हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, the connection between K is equals to one over V. ठीक है, अब देखें कि जितना लोग पैसा आ, अपनी जेबों के अंदर रखेंगे। इसका मतलब ये है कि जो वेलासिटी ऑफ मनी है वो उतनी ही क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है, जैसे कि हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर होता है कि लोग क्या करते हैं, पैसा बैंक्स के अंदर जमा नहीं कराते हैं, वो पैसा अपने घरों में, अपने तकियों के अंदर, या आप देखते हैं कि वो घरों के अंदर अपने दराज वगैरह के अंदर पैसा रख लेते हैं और वो पैसा जब मार्केट में गया ही नहीं है तो उसकी ट्रांजैक्शन भी नहीं होगी, उसकी सर्कुलेशन भी नहीं होगी। तो जब जैसा, लेकिन फॉरेन कंट्रीज़ के अंदर ऐसा होता है कि उनके जो सारी की सारी अमाउंट होती है वो बैंक्स के अंदर पड़ी होती है। इसलिए फॉरेन कंट्रीज़ के अंदर जो ट्रांजैक्शन ऑफ मनी है या जो वेलासिटी ऑफ मनी है वो हमसे कहीं ज़्यादा होती है। हम लोग क्या करते हैं, हम सारे का सारा पैसा निकलवा के एट ए टाइम घर में रख लेते हैं। अब बैंक्स के पास पैसा रहता ही नहीं है तो वो किधर आगे लोगों को लोन देंगे, तो कैसे ट्रांजैक्शन ऑफ मनी होगी। इसलिए फिर हमें ये गवर्नमेंट को, स्टेट बैंक को ये नज़र आता है कि भाई पाकिस्तान के अंदर से तो पैसा ख़त्म होता जा रहा है, तो फिर इसलिए हमें प्रिंटिंग ऑफ मनी और करनी पड़ती है। लेकिन अगर लोग यही पैसा बैंक्स के अंदर डिपॉजिट कराएं तो जो स्टेट बैंक है, जो हमारा सेंट्रल बैंक है, उसको इतनी प्रिंटिंग ऑफ मनी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन मसला क्या है कि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग सारा के सारा पैसा घरों के अंदर रख लेते हैं, जिसकी वजह से मार्केट के अंदर जो है money supply की वो शॉर्टेज आ जाती है। फिर उस शॉर्टेज को पूरा करने के लिए जो सेंट्रल बैंक है उसको मज़ीद प्रिंटिंग ऑफ मनी करनी पड़ती है, जिससे क्या होता है कि जो कंट्री के अंदर inflation है वो बढ़ जाता है और जो पैसे की वैल्यू है वो वक्त के साथ साथ कम होती चली जाती है। तो इसलिए पाकिस्तान के अंदर चूँकि लोग पैसा बैंक्स के अंदर नहीं रखाते, वो सारे का सारा पैसा अपने घरों में रखते हैं, तो इसलिए पाकिस्तान जैसे जो अंडर डेवलप कंट्रीज़ हैं यहाँ पर जो वेलासिटी ऑफ मनी होती है वो कम होती है। अच्छा, फिर हम ये अज्यूम करते हैं चूँकि डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर वेलासिटी ऑफ मनी ज़्यादा है और जो अंडर डेवलप कंट्रीज़ हैं उनके अंदर जो वेलासिटी ऑफ मनी है वो कम है। तो अगर हम इसी बात को लेके चलें तो फिर हमारे जो रिजल्ट्स हैं वो ठीक नहीं आते, क्योंकि एक कंट्री के अंदर तो वेलासिटी ऑफ मनी ज़्यादा है और दूसरे कंट्री के अंदर जो वेलासिटी ऑफ मनी है वो कम है। तो फिर इस चीज़ से बचने के लिए हम क्या करते हैं, हम ये करते हैं कि आ, हम अज्यूम ये कर लेते हैं कि जो वेलासिटी ऑफ मनी है वो कांस्टेंट रहेगी। तो इस मॉडल की, इस थ्योरी की जो पहली अजम्पशन है वो ये है कि जो वी है, वेलासिटी ऑफ मनी है वो क्या है, कांस्टेंट है। तो M V equals to P Y था, तो यहाँ पर ये जो वेलासिटी ऑफ मनी यानी कि वी इसके ऊपर ये जो बार है ये शो कर रहा है कि जो वेलासिटी ऑफ मनी है ये आपके पास कांस्टेंट है। अब उसके बाद ये कि एम वी वही इक्वेशन दोबारा से, how the price level is determined with V constant, the money supply GDP determined nominal GDP, real GDP determined by the economy supply. जो आपके पास ये हम चैप्टर नंबर थ्री में हम डिस्कस कर चुके हैं, जो प्रोडक्शन फंक्शन होता है वो आपकी सप्लाई को शो कर रहा होता है, supply side of the economy को शो कर रहा होता है, आपकी टोटल प्रोडक्शन शो कर रहा होता है। हमने पढ़ा था कि Y equals to function of K and L, production function K यानी कि कैपिटल और लेबर के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है। ये लिखा हुआ भी है यहाँ पर, ये देखें चैप्टर नंबर थ्री की ये सारी चीज़ें हम चैप्टर नंबर थ्री के अंदर डिस्कस कर चुके हैं। और नॉमिनल जीडीपी, सॉरी जो जीडीपी डिफ्लेटर है वो nominal GDP divided by real GDP होता है, ये भी हम चैप्टर नंबर थ्री के अंदर ये सारी चीज़ें वहाँ पे पढ़ के आ चुके हैं। अब वहाँ पर चैप्टर नंबर टू के अंदर हम लोगों ने एक चीज़ और भी पढ़ी थी कि जब दो चीज़ें आपस में मल्टीप्लाई हो रही होती हैं तो हम उनको ऐड कर सकते हैं, ये रूल हमने वहाँ पे पढ़ा था। और जब दो चीज़ें आपस में डिवाइड हो रही हों तो उनको आपस में माइनस कर देते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से अब यहाँ पर M V equals to P Y था, तो इसका मतलब ये है कि ये दोनों चीज़ें आपस में प्लस हो, हो जाएंगी क्योंकि हमने उनकी ग्रोथ ले ली है। अब दो चीज़ें जब ग्रोथ फॉर्म में और आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो उनको प्लस करेंगे, इसलिए हमने दोनों साइडों पर ये ग्रोथ ली और उनको अपने ही, ये देखें चेंज इन एम, एम का मतलब चेंज इन एम का क्या मतलब है, current money supply minus previous money supply divided by current money supply, current velocity minus previous velocity आपके पास चेंज आ जाएगा divided by velocity, change in P over P यानी कि current price minus previous price divided by price. इसी तरीके से ये चेंज इन वाई क्या है, current income minus previous income. तो चेंज हमेशा ऐसे आता है कि इस वक्त सिचुएशन क्या है, इस वक्त आपकी इनकम क्या है और पिछले साल आपकी इनकम कितनी थी, तो आपके पास चेंज आ जाएगा। लेट्स सपोज इस साल मैं कहता हूँ आपकी इनकम पचास हज़ार रुपया है, पिछले साल आपकी इनकम चालीस हज़ार रुपया थी, तो मैं आपसे ये पूछता हूँ कि आपके पास जो इनकम में चेंज है वो कितने का आया। तो आप क्या करेंगे, जो आपकी अभी सैलरी है फिफ्टी थाउजेंड, पिछले साल कितनी थी फोर्टी थाउजेंड, तो फिफ्टी थाउजेंड माइनस फोर्टी थाउजेंड करेंगे तो आपके पास चेंज आ जाएगा, ठीक है। फिर इस अभी हमने ऊपर डिस्कस किया था जो वेलोसिटी ऑफ मनी है वो क्या है, वो कांस्टेंट है। तो कांस्टेंट का मतलब ये होता है कि जितनी पिछले साल थी इतनी इस साल थी, या एक चीज़ कांस्टेंट का मतलब ये होता है कि इसमें किसी किस्म का कोई चेंज नहीं आएगा। वो टेन है तो वो टेन ही रहेगी, तो उसमें चेंज फिर कितने का आएगा, ज़ीरो आएगा। तो टेन माइनस टेन करेंगे तो वो जो चेंज आएगा वो ज़ीरो आ जाएगा। तो इसका मतलब इस इक्वेशन के अंदर ये जो चीज़ है ये आपके पास क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, अब inflation को हमने डिस्कस किया था। inflation ये पी जो है आपके पास जो कंट्री के अंदर प्राइसेस अगर बढ़ रही होती है तो हम कहते हैं जी महंगाई हो गई, inflation आ गया। तो सेम ये वही चीज़ है जो आपके पास पाई है, पाई आपके पास ये जो पाई आपको नज़र आ रहा है, ये पाई आपके पास यहाँ पर ये शो कर रहा है inflation को। पाई किसके बराबर है, change in P over P, current price minus previous price divided by current price, ठीक है। अब ये वो इक्वेशन जो ऊपर अभी हमने यहाँ पे डिस्कस की थी, ये अब इस इक्वेशन के अंदर से चूंकि ये वेलोसिटी ज़ीरो हो गया तो बाकी इक्वेशन क्या रह जाएगी, ये पार्ट और ये वाला पार्ट रह जाएगा जो कि यहाँ पर ये लिखा हुआ है, ठीक है।
अब फिर हमने कहा है कि ये जो change in P over P ये किसके बराबर है, पाई के बराबर है। तो इस change in P over P की जगह पर हम लोगों ने क्या लिखा, पाई, ठीक है। और इस वाली चीज़ को हम उठाकर दूसरी तरफ ले गए तो यहाँ पर प्लस था तो दूसरी तरफ जाकर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो आपके पास जो inflation है वो inflation किसके बराबर आ जाएगी, money supply, growth rate of money supply minus growth rate of income या ग्रोथ रेट ऑफ जीडीपी। तो अगर आप money supply को growth rate, growth rate of money supply को या ग्रोथ रेट ऑफ मनी को माइनस करेंगे ग्रोथ रेट ऑफ इनकम में से या आउटपुट में से, तो आपके पास inflation आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर इसी को ये लिखा हुआ है, normal economic growth requires a certain amount of money supply growth to facilitate growth in transaction. Money growth is excess of this amount leads to inflation. कि अगर ये वाली अमाउंट इससे ज़्यादा हो गई तो आपके कंट्री में inflation आ जाएगा। ज़ाहिर बात है कि वो आंसर पॉजिटिव आ जाएगा, तो आपकी कंट्री के अंदर जो inflation है वो बढ़ने शुरू हो जाएगी। ये कि हेंस द quantitytheory, जैसे हमने शुरू में डिस्कस किया था कि quantitytheoryofmoney क्या शो करती है, ये रिलेशनशिप शो करती है between money supply and inflation. तो यहाँ पर यह है कि जितना आपके कंट्री के अंदर money supply बढ़ेगी उतना ही आपकी कंट्री के अंदर जो inflation है वो आ, बढ़ती चली जाएगी। अब फिर नेक्स्ट है कि confronting the quantity theory with data, कि इसको डाटा के साथ हम कंफर्म कर रहे हैं कि क्या जो quantitytheoryofmoney है ये क्या डाटे को हिस्ट्री के साथ सपोर्ट कर रही है। तो उसने सिंपल सा कहा कि जी आपके पास जो quantity theory of quantity countries with higher money growth rate should have higher inflation rate, कि जिन कंट्रीज़ के अंदर money supply की ग्रोथ रेट ज़्यादा थी वहाँ पर inflation रेट भी ज़्यादा रहा। The long run trend behaviour of countries inflation should be similar to the long run trend in the countries money growth rate. जैसा आपके पास लॉन्ग रन के अंदर money supply का बिहेवियर आएगा सेम उसी तरीके से आपके पास आ, जो inflation का ट्रेंड है सेम आपके पास वही रहेगा। तो इस चैप्टर का जो पहला हिस्सा है यहाँ पर आ, आपके फर्स्ट लेक्चर के लिए इतना ही काफ़ी है। आप लोग इस लेक्चर को देखें, अगर इसके हवाले से आप लोगों के जहन में कोई भी क्वेश्चन आता है तो फिर हम उसको डिस्कस कर लेते हैं।